उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में कृषि अध्यादेश को लेकर आंदोलनरत किसानों के समर्थन में समाजवादी पार्टी लगातार किसान जागरूक यात्रा निकालकर गांव-गांव के किसानों को जागरूक करने का कार्य कर रही है। इसी कड़ी में समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष तेजपाल प्रमुख के नेतृत्व में पार्टी के सैकड़ों पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं द्वारा जहां धरना प्रदर्शन करते हुए ट्रैक्टर, साइकिल एवं पैदल किसान जागरूकता यात्रा निकालकर ग्रामीण किसानों को जागरूक करने का कार्य किया गया।
वहीं लगातार जिला एवं पुलिस प्रशासन द्वारा धारा 144 एवं कोविड 19 महामारी के उल्लंघन के संबंध में समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष सहित तमाम पार्टी के कार्यकर्ताओं पर आपराधिक मुकदमे भी दर्ज किए गए। परंतु समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष तेजपाल प्रमुख के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी के सैकड़ों पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने सरकार द्वारा लाए गए कृषि बिल को किसान विरोधी बिल बताते हुए अपना किसान जागरूकता यात्रा को लगातार जारी रखा तथा ग्रामीण क्षेत्र में चाय चौपाल के नाम से कार्यक्रम आयोजित करते हुए नुक्कड़ सभा कर सरकार द्वारा लाए गए कृषि बिलों को किसान विरोधी बिल बताते हुए एकत्रित लोगों को बिल की खामियां बताई तथा आंदोलनकर्ता किसानों के समर्थन में आगे आने का आह्वान किया। इस अवसर पर हमारे संवाददाता से बात करते हुए समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष तेजपाल प्रमुख ने कहा कि समाजवादी पार्टी सदैव किसान, मजदूर, गरीब सभी के हितों की पार्टी रही है। जब जब किसी पर कोई जुल्म हुआ है, समाजवादी पार्टी ने आगे बढ़कर उसकी
देखिए, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि 7 दिसंबर 2020 से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी के आह्वान पर माननीय प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल जी के आदेशानुसार किसान जागरूक यात्रा पूरे प्रदेश में, प्रत्येक जिले में, प्रत्येक विधानसभा में निकाली जा रही है। उसी क्रम में हम हापुड़ में कभी साइकिल यात्रा, ट्रैक्टर यात्रा, पैदल यात्रा, मोटरसाइकिल यात्रा तमाम प्रतिदिन चल रही हैं। और अब आज ये चाय चौपाल का प्रोग्राम यहाँ कोटला सादात में है, जो हम किसानों को जागरूक कर रहे हैं और वहाँ एक दूसरे की बात सुन रहे हैं, एक दूसरे के मन की बात सुन रहे हैं। तो यह आज कोटला सादात में पानी की टंकी पर ये चाय चौपाल का प्रोग्राम तो आज इसी में यहाँ देखिए देखिए जैसे कि आप लोगों का भी उसमें बहुत बड़ा सहयोग है, जो आप लोग इस ज़िले की बात को प्राथमिकता पर प्रसारण एवं प्रकाशन करने का काम कर रहे हैं और हमारी जो मेहनत है उसको आप पर अपने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बंधु और जो हमारे प्रिंट मीडिया बंधु हैं वो अखबार में अपने जगह देकर उसको दिखाने का काम कर रहे हैं। पहले तो सभी को, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और इस जिले का एक एक कार्यकर्ता, युवा कार्यकर्ता सबने कमर कस ली है कि इस आंदोलन क्या राष्ट्रीय अध्यक्ष से दो भी आदेश होगा, चाहे जेल भलो आंदोलन हो, तो यहाँ लाखों की संख्या में जेल में अब की बार हापुड़ से जाएंगे। अगर ये आंदोलन चालू होएगा, हमारा कार्यकर्ता कमर कस चुका है, ना इन मुकदमों से डरेगा, ना किसी और चीज़ से डरेगा, ना लाठी से डरेगा, ना पुलिस प्रशासन है। किसान हैं पहले तो, और किसानों की आवाज़ को दबने नहीं देंगे, गरीबों की आवाज़ को दबने नहीं देंगे। अगड़े पिछड़ों सबको साथ लेकर समाजवादी पार्टी चलती है और चलती रहेगी, उनकी आवाज़ को उठाती रहेगी, भले ही कुछ भी हो जाए। रही बात प्रथम स्थान आने की, देखिए हमारा जो काम है, हमारे जो कार्यकर्ता हैं, मैं उनको बहुत बहुत बधाई देता हूं कि उन्होंने की मेहनत की वजह से ये आज जिला बहुत अच्छी स्थिति में है और बहुत संगठन बहुत ही अच्छा सक्रिय होकर काम कर रहा है। और यहाँ संगठन सक्रिय के होने के नाते शासन प्रशासन भी इस बात को जानता है कि हापुड़ में इन्हें रोकना नामुमकिन है और ये प्रोग्राम चलते रहेंगे और हम किसी तरह से पीछे नहीं हटेंगे।
कहना चाहता हूँ प्रशासन के साथियों को भी कि दो बेटे हैं इस मुल्क के अंदर, एक जवान एक किसान। दोनों भाइयों में आज इस कदर लड़ाई करा दी है, एक सीमा की रक्षा करता है, एक अनाज उगाकर पालन पोषण का काम करता है। तो मैं ये समझता हूँ जहाँ दोनों के काम थे उस दिशा से इस सरकार गूंगी बहरी और भ्रष्ट सरकार ने उनको भड़का दिया है। आमने सामने है, एक दूसरे पे पानी की बौछार कर रहे हैं, एक दूसरे पे क्लेम कर रहे हैं, एक दूसरे पे एफआईआर कर रहे हैं। दोनों भाई आज सड़कों पे हैं। इसके लिए मैं कहना चाहता हूँ आदरणीय प्रधानमंत्री जी से और आदरणीय मुख्यमंत्री से, अपनी आंखें और कान खोल लीजिए। ये किसान हैं, जब तख्ता पलट करते हैं तो लोग अपनी कुर्सी को ढूंढते रह जाते हैं। लोकतंत्र में ये चीज़ नहीं चलती। कम से कम आप उनसे डायलॉग कीजिए, आज संवाद कीजिए, उनकी बात सुनिए, समस्या का समाधान सुनिए। आप एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ इस मीडिया के माध्यम से, आप मुझे किसी गिफ्ट को देना चाहते हैं, वो गिफ्ट मेरी समझ में नहीं आ रहा और आप मुझे ज़बरदस्ती करते हैं, नहीं आपको तो लेना ही पड़ेगा ये गिफ्ट। अरे भैया मैं नहीं ले रहा, तो आप मुझे ये गिफ्ट ज़बरदस्ती दे क्यों रहे हो, उसको समापन कीजिए। तो पार्लियामेंट आप बोर्ड बुलाइए, इसमें चर्चा कराइए और जो किसानों की समझ में नहीं आ रहा है उसको आप तत्काल प्रभाव से बर्खास्त करके काले कानून को ख़त्म कीजिए। दूसरी चीज़ मैं आपको और कहूँगा मान्यवर, पहली बार मुझे लग रहा है कि मीडिया के साथी कम से कम समझ चुके हैं कि अब हिंदू मुसलमान पे बात नहीं होगी, अब रोज़गार पे बात होगी, किसान पे बात होगी, नौजवान पे बात होगी। अब वो ज़माने लद गए हैं मंदिर और मस्जिद और गुरुद्वारों के। अब लोग समझ चुके हैं, लोग एजुकेशन से माला माल है, पढ़े लिखे लोग हैं, जानते हैं अपने हित की बात, जानते हैं अपना नुकसान और बिगाड़ जानते हैं। एक जगह हर जगह हर परिवार में एक दो लॉयर हैं, वो कानून की वाकफत को समझता है। मैं कहना चाहता हूँ आपने बहुत लड़ाया भाई भाई को, अब इस भाषा को आप बदल दो, लेकिन आपको नुकसान हो जाएगा। इसी के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय समाजवाद।
आज भी समाजवादी पार्टी देश के अन्नदाता के हित में सड़कों पर आकर किसान जागरूकता कार्यक्रम आयोजित कर रही है। उन्होंने आगे बोलते हुए कहा कि सरकार के इशारे पर जिला एवं पुलिस प्रशासन उनके साथ कितना भी अत्याचार कर ले, वह डरने वाले लोग नहीं है। वह किसानों के साथ जब तक है सरकार बनाए गए कृषि बिलों में संशोधन या बिलों को रद्द नहीं करती। समाजवादी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता किसानों के लिए संघर्ष करता रहेगा। INBCN News के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।